वाल्मीकि नगर बराज से बिहार आने वाली गंडक नदी अब अपने उग्र रूप में है और गंडक के इस उग्र रूप के कारण बगहा में लोग दहशत में आ गए हैं। गंडक नदी में पानी के बहाव कम होने के बाद गंडक नदी का कटाव अब तेज हो गया है और इलाके के लोगों की नींद इस कटाव की वजह से उड़ गई है। दरअसल पिछले तीन दिनों से गंडक का यह उग्र रूप जारी है, जिसकी सूचना स्थानीय लोगों ने जल संसाधन विभाग को दी और सूचना मिलने के बाद आनन फानन में जल संसाधन विभाग की टीम फ्लड फाइटिंग में जुट गई है। बावजूद गंडक का दबाव बना हुआ है और तटबंध पर कटाव जारी है। जल स्तर में कमी के बाद नदी की पानी की धारा का करंट सीधे मंगलपुर के समीप बांध से टकरा रहा है। इस कारण तटबंध के कटने का सीधा खतरा सामने आ गया है। हालांकि प्रशासन की ओर से बालू की बोरियां रखकर तटबंध को बचाने की कोशिश की जा रही
स्थिति है कटाव का?
बहुत ज़्यादा कट रहा है।
हम्म।
एकदम ये जो पिचिंग हुआ है वो गिर गया है सब और की कट रहा है। अब गांव कटेगा।
अच्छा जो काम अभी हो रहा है उसे क्या होने वाला?
उससे कुछ नहीं होगा। उससे कुछ नहीं होगा। यहाँ पर पत्थर गिरवाइए।
क्या नाम है आपका?
रमेश बीन।
है। स्थानीय लोगों का कहना है कि अब बालू की बोरियों की जगह पूरे तटबंध के किनारे पत्थर लगाना पड़ेगा ताकि गांव कटने से बच सके, नहीं तो पूरे गांव पर खतरा आ गया है। बगहा से इस खुलासा के लिए राकेश सोनी की रिपोर्ट।